हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके यहाँ पे रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। कल के दिन की बात करें, कल है सैटरडे एंड सुबह साढ़े दस बजे इस चैनल के ऊपर एक ज़बरदस्त वीडियो आने वाला है दोस्तों। एक ज़बरदस्त टेक्निक आप लोगों को सीखने को मिलने वाली है, तो बिल्कुल भी उसको स्किप मत कर लेना, रिमाइंडर सेट करके रख लेना। तो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड यस दोस्तों, आज के दिन हम लोग को एक बहुत ही बड़ा, हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे ब्रेकिंग न्यूज़, मतलब आप बोल सकते हैं बाजार में हम लोग को भूकंप देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो न्यूज़ कैसी है दोस्तों, हम लोग जरूर कह सकते हैं बहुत ही बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ की यहाँ पे बात यहाँ पे चल रही है। सो यहाँ पे सीक्वेंस के साथ यहाँ पे हम लोग धीमे धीमे आगे चलेंगे और इसी से रिलेटेड दोस्तों सिमिलर वीडियोस यहाँ पे मैंने 10 दिन पहले ही बनाया था, उसका भी लिंक मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप लोग और बेटर वे से स्टडी कर सकते हो। तो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है कि IPO का बाजार वापस हम लोगों को चलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। अच्छा खासा मतलब IPO धीमे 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 करके आते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड IPO की अगर मैं बात करूँ तो आप सभी लोगों को पता है कि LIC का IPO अभी इंडिया का सबसे बड़ा IPO है। इसके पहले पेटीएम का था, राइट, लगभग 18,000 करोड़ के आसपास। अभी LIC का 21,000 करोड़ के आसपास का ये IPO हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो दोस्तों, LIC का भी IPO अभी लग रहा है दोस्तों कि यहाँ पे पीछे छूटने वाला है, क्योंकि एक बहुत ही बड़ा मेगा IPO यहाँ पे लेकर आने वाले हैं Mukesh Ambani. यस दोस्तों, Mukesh Ambani की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे एक IPO नहीं, दो धमाकेदार बड़े दिग्गज IPO, दो दिग्गज लिस्टिंग हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकती है दोस्तों। एंड वो है दोस्तों RELIANCE JIO। यस दोस्तों, RELIANCE JIO की अगर हम लोग बात करें, आप सभी लोगों को पता है कि Stock Market में अलग से इसका स्टॉक देखने को नहीं मिलता है। अगर आपको RELIANCE JIO का बिजनेस अच्छा लगता है तो आपको Reliance इंडस्ट्री में पैसा लगाना पड़ता है। सिमिलर वे अगर हम लोग यहाँ पे बात करें RELIANCE Retail, ये Reliance के जो दो बड़े आर्म्स है दोस्तों, बहुत ही बड़े पिलर्स है, इसके चलते Reliance इंडस्ट्री का बिजनेस हम लोग को कुछ ज़्यादा ही ग्रो होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा है। यस, इनके अलग से लिस्टिंग का प्लान यहाँ पे चल रहा है। सो दोस्तों, ज़रूर हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों कि यहाँ पे इससे रिलेटेड ये सारी बातें हम लोग को कब देखने को मिलेगी, तो दोस्तों ये बताया जा रहा है कि एनुअल जनरल मीटिंग AGM, आप सभी लोगों को पता है शेयर होल्डर्स की ये मीटिंग होती है एंड उसमें यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं। एंड Reliance की जो AGM रहती है ना दोस्तों, हर AGM में कुछ ना कुछ खास यहाँ पे हम लोग को अनाउंसमेंट देखने को मिल जाते हैं, कुछ सरप्राइजेस भी देखने को मिल जाते हैं। तो शायद से हम लोग कह सकते हैं, देखिए अभी तक जितनी भी खबरें आ रही है वो रिपोर्ट के जरिए रहेगी, ऑफिशियल खबर कब देखने को मिलेगी, एजीएम में देख लेना, एनुअल जनरल मीटिंग। सो हम लोग जरूर कह सकते हैं जब भी साल में एक ही बार हम लोग को ये जनरल मीटिंग देखने को मिल जाती है, एनुअल जनरल मीटिंग, राइट। तो हम लोग जरूर कह सकते हैं वहाँ पे शायद से इस बड़े न्यूज़ का अनाउंसमेंट यहाँ पे ऑफिशियली हम लोग को होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो ज़रूर एजीएम में इससे रिलेटेड हम लोग को सारी बातें पता यहाँ पे चल जाएगी, क्योंकि इसके पहले भी जो Reliance ने बड़े-बड़े सरप्राइजिंग वाले अनाउंसमेंट किए थे वो उन्होंने अपने एजीएम में ही किए थे, जहाँ पे शेयर होल्डर्स आ जाते हैं। सो दोस्तों ज़रूर हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि ये सारी बातें हम लोग को देखने को मिल रही है और एक कंपटीशन भी हम लोग को देखने को मिल रहा है, यस, ADANI एंड अंबानी के बीच में। अभी ADANI जी की अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो बहुत ही हम लोग को अभी वो आगे निकलते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एंड इसी से रिलेटेड मैंने वीडियो भी बनाया था, कब बनाया था चलो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, देखिए यूट्यूब के ऊपर हम लोग आ चुके हैं लगभग 10 दिन पहले, 9 दिन पहले आप लोग देख सकते हो, ज़्यादा लोगों ने नहीं देखा था, 50,000 के आसपास यहाँ पे देखा था। एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने आप लोगों को कुछ स्टॉक्स दिए थे यहाँ पे कि इन शेयर्स में कुछ तो मतलब बड़ा हो सकता है, राइट। एंड ये जो जितने भी शेयर्स बताए थे वो कौन से शेयर्स बताए थे मैंने, Reliance से जुड़े हुए सारे के सारे शेयर्स, Reliance इंडस्ट्री, HFCL की बात करें, आलोक इंडस्ट्री की यहाँ पे बात करें, राइट, मतलब Reliance से जुड़े हुए स्टॉक्स। और उसके पीछे का रीज़न क्या है, जाके ये वीडियो को देख लेना। ओपनली ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बताई थी कि कंपटीशन यहाँ पे बहुत ही जोर पकड़ते हुए देखने को मिल रहा है और Mukesh Ambani इतने इजीली अपने नंबर 1 पोजीशन को वो छोड़ेंगे नहीं, वो वापस कमबैक करने की कोशिश करेंगे। एंड कमबैक पॉसिबल कब होगा, जब Reliance और उससे जुड़े हुए शेयर्स में तेजी आएगी। क्योंकि ADANI जी की अगर मैं बात करूं, उनकी वेल्थ इतनी ग्रो की हुई क्योंकि उनके शेयर्स में तेजी आ गई और मैक्सिमम स्टेक उनके पास है, तो इसीलिए Reliance के शेयर्स एंड उनसे जुड़े हुए शेयर्स में भी ऐसा देखने को मिल सकता है। इसकी पॉसिबिलिटी वाला ये वीडियो था, अगर आप चाहो तो इस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक मैं ऊपर आई बटन पे दे रहा हूँ, राइट। तो चाहो तो इसको भी कवर कर लेना। सो दोस्तों ऐसे बहुत सारे लॉजिक मैं पेश करते रहता हूँ, हो सकता है आपको वो लॉजिक अच्छे लगे या फिर अच्छे ना लगे, बट हमेशा मैं आप लोगों को एक पॉइंट हमेशा कहता हूँ कि अगर आप मार्केट में अगर एज ए इन्वेस्टर अगर आप ग्रो होना चाहते हो तो आपकी थिंकिंग कैपेसिटी बहुत कमाल की होनी चाहिए। एटलीस्ट सोचो तो सही, आइदर गलत जाओगे या फिर सही जाओगे, बट सोचना तो एटलीस्ट आना चाहिए। तो ठीक है, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इसका एक अनुमान लगाया जा रहा था कि Reliance कुछ ना कुछ तो बड़ा करने की कोशिश करेगा। तो फिलहाल ये बताया जा रहा है कि वो क्या कर सकते हैं, IPO यहाँ पे लेकर आ सकते हैं। प्लस अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो हाल ही में ही हम लोगों ने देखा कि Reliance ने जो फ्यूचर रिटेल के साथ जो उनकी डील थी जो इतने सालों से अटकी पड़ी हुई थी, वो भी उन्होंने क्या कर दी, कॉल ऑफ कर दी। हाँ, हम लोग जरूर कह सकते हैं सिक्योर क्रेडिटर से रिलेटेड वो वैसे भी वोट नहीं दे रहे थे, अगेंस्ट ही जा रहे थे, बट फाइनली हम लोग कह सकते हैं दोस्तों अगर Reliance को इतना बड़ा प्लान कर रहा है फ्यूचर रिटेल के साथ अगर वो अटके रहे तो उनका Reliance Retail का अगर वो IPO लाना चाहते हैं तो फिर वो गड़बड़ी हो सकती है। तो अभी उन्होंने सारा रास्ता यहाँ पे क्लियर कर दिया है, अभी सारी चीज़ें वापस हम लोग को रिकैलकुलेट होते हुए देखने को मिलेगी। एंड ये यहाँ पे क्या कर सकते हैं, IPO लेके आ सकते हैं। अभी वो कब लेके आएंगे उससे रिलेटेड क्या पॉसिबिलिटीज़ है, मैं अगेन एंड अगेन शब्द का इस्तेमाल कर रहा हूँ पॉसिबिलिटी, क्योंकि कंफर्मेशन तो हम लोग को कहाँ पे मिलेगा, एनुअल जनरल मीटिंग में। आप देख सकते हैं Ambani is likely to make an announcement during the AGM of Reliance Industry this year. किससे रिलेटेड, यही हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं IPO से मतलब रिलेटेड। तो चलिए हम लोग चेक कर लेते हैं यहाँ पे अभी properly article. Mukesh Ambani is gearing up for the launch of two of India's biggest IPO.
by his company. एक का नाम है Reliance retail venture limited R R V L, जिसको हम लोग Reliance Retail से ही बोल लेते हैं, एंड दूसरा है Reliance Jio platform R J P L limited, so जिसको हम लोग Reliance JIO ही बोल देते हैं। देन दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, नेक्स्ट पॉइंट आप पढ़ सकते हैं, each company is likely to raise approximately fifty thousand से लेके सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़। इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट शब्द कौन सा है? ऑब्वियसली अगर आप बोलोगे सर पचास सत्तर हज़ार करोड़, नहीं, यहाँ पे देखो क्या लिखा है, ईच। ये दोनों IPO का साइज नहीं बताया जा रहा है कि पचास और पचहत्तर। Reliance Retail अगर लाएगा तो वो भी पचास करोड़, पचास हज़ार करोड़ हम लोग मिनिमम अमाउंट पकड़ लेते हैं, पचास हज़ार करोड़ का हो सकता है। And Reliance Retail and Reliance Jio की भी अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे पचास हज़ार करोड़ मिनिमम, तो यहाँ पे मतलब इतने बड़े ये दो अलग अलग IPO आने वाले हैं। सो ये बहुत ही बड़ा अनाउंसमेंट हम लोग को यहाँ पे एजीएम में देखने को यहाँ पे मिल सकता है। एंड ऑब्वियसली यहाँ पे किसी को तो स्टेक बेचना पड़ेगा, तो ये फिलहाल तो प्रिज्यूम किया जा रहा है कि प्रमोटर्स अपने स्टेक डाइल्यूट कर सकते हैं समवेयर अराउंड टेन परसेंट। सो हम लोग कह सकते हैं अगर ऐसा हो जाता है तो बहुत ही कमाल की न्यूज़ रहेगी। अगर मैं सोर्स की बात करूँ तो बिजनेस लाइन के ओर से हम लोग को एक खबर फिलहाल तो देखने को यहाँ पे मिली है। सो, जैसे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बताया, इससे रिलेटेड अगर आप प्रतीक्षा कर रहे हो कि ये कब आएगा, तो Ambani is likely to make an announcement with regard to the two IPO during the AGM of Reliance industry this year. So इस, इस साल की जो एजीएम रहेगी उसके ऊपर तो मतलब दोस्तों अभी इतना प्रेशर रहेगा, प्रेशर मतलब अभी एक्सपेक्टेशन क्रिएट कर दी, रिपोर्ट के जरिए खबर सामने आने लग गई, तो बहुत ही हैवी प्रेशर रहेगा। अभी Reliance के एजीएम में अगर ये न्यूज़ सच साबित होती है तो Reliance इंडस्ट्री के शेयर में रॉकेट की तरह आग लग जाएगी, एंड अगर उससे रिलेटेड कोई भी न्यूज़ नहीं आई तो स्टॉक यहाँ पे गिर जाएगा, राइट। तो ऐसे हम लोग को बहुत बार ऐसे देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो ये इस तरीके के बाजार से दोस्तों एक्सपेक्टेशन के चलते क्या हो जाता है, बाजार वर्क करता है। देन दोस्तों पॉइंट को थोड़ा सा और आगे लेके जाएंगे, ग्लोबल लिस्टिंग। यस, मतलब ये जो Reliance Retail, Reliance Jio की बात चल रही दोस्तों, ये सिर्फ इंडिया में नहीं दोस्तों, साइमल्टेनियसली अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो इनकी फॉरेन लिस्टिंग भी हो सकती है। एंड फॉरेन लिस्टिंग मतलब कहाँ पे, अमेरिकन बाजार में। यस, नैस्डैक तो आप लोगों को पता ही है कि टेक से रिलेटेड, दुनिया के टेक से रिलेटेड बड़े-बड़े कंपनीज वहाँ पे लिस्ट हम लोग को देखने को मिल जाते हैं। तो Reliance JIO शायद से, देखो क्या लिखा है, मे अभी होगा नहीं होगा वो तो एजीएम में पता चलेगा। सो शायद से वो क्या कर सकते हैं, वहाँ पे नैस्डैक में हम लोग को लिस्ट होते हुए भी देखने को यहाँ पे मिल सकता है। इससे रिलेटेड पहले भी न्यूज़ आई थी कि यहाँ पे वो नैस्डैक में लिस्ट यहाँ पे हो सकते हैं। अभी इसके टाइमिंग से रिलेटेड दोस्तों एजीएम में तो बातें बोली जा रही है, एजीएम में तो इसका कंफर्मेशन मिलेगा कि यस हम लोग Reliance Retail, Reliance Jio का IPO ला रहे हैं करके। बट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें इससे रिलेटेड जो बोलते हैं ना ऑफिशियली प्रोस्पेक्टस एंड सारा डिटेल कब फाइल यहाँ पे हो सकता है, किसके साथ, मार्केट रेगुलेटर मतलब सेबी के पास, ये तभी हो सकता है दोस्तों जब रशिया एंड यूक्रेन का जो कॉन्फ्लिक्ट है वो सेटल डाउन हो जाए या फिर ख़त्म हो जाए। क्योंकि रशिया एंड यूक्रेन के युद्ध के बीच में IPO लेके आना मतलब एक बहुत ही बड़ी रिस्क है। अभी ये जो LIC का भी IPO है दोस्तों, आपको पता नहीं कि इसके ऊपर एक बहुत बड़ी लटकती हुई तलवार है। अगर रशिया यूक्रेन की हालत, मतलब अभी जो चल रहा है वो जी युद्ध तो चल रहा है, बट अभी कोई नई फ्रेश न्यूज़ नहीं देखने को मिल रही है। ठीक है, रशिया अटैक कर रहा है, यूक्रेन डिफेंस कर रहा है, वो चल रहा है, बट अगर रशिया कोई बहुत ही बड़ा कुछ अटैक कर लेते हैं, नेगेटिव अगर न्यूज़ आ जाती है, तो फिर जाके LIC के IPO की भी बैंड बच सकती है। तो इसीलिए दोस्तों Reliance यहाँ पे इन सारी चीज़ों को ज़रूर फोकस में रखेगा कि जैसे रशिया यूक्रेन का ये जो कॉन्फ्लिक्ट है कभी तो जाके सेटल डाउन हो जाएगा। सो जैसे ही सेटल डाउन हो जाए, माहौल यहाँ पे नॉर्मल हो जाए, तब जाके वो क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम लोग को प्रोस्पेक्टस, यहाँ पे जो सारी चीज़ जितनी भी चीज़ें फाइलिंग से रिलेटेड रहती है, D R H P and all that, वो सारी चीज़ें हम लोग को सेबी के पास फाइल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है। सो बहुत ही कमाल की न्यूज़ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है दोस्तों। इसके चलते Reliance इंडस्ट्री की वैल्यू भी हम लोग को बहुत ज़्यादा बढ़ती हुई देखने को मिल जाएगी। प्लस देखा गया तो Reliance यहाँ पे JIO की अगर मैं बात करूँ तो फेसबुक, गूगल जैसे बड़े-बड़े प्लेयर्स हम already along with the thirteen different investors, right, already यहाँ पे हम लोग को स्टेक लेते हुए देखने को मिले। 33% ऑलरेडी सोल्ड हो चुका है यहाँ पे। तो हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं कि बड़े-बड़े प्लेयर्स का पैसा लगा हुआ है। आ जाते हैं आखिरी पॉइंट के ऊपर कि अगर ये लिस्ट हो जाता है दोस्तों तो उसका वैल्यूएशन क्या रहेगा। तो दोस्तों बताया जा रहा है Reliance Retail का जो वैल्यूएशन है समवेयर अराउंड 8 लाख करोड़ की बातें यहाँ पे चल रही है। यस, मैं रिपीट करना चाहूँगा, 8 लाख करोड़। डीमार्ट नंबर 1 पे इसीलिए क्योंकि Reliance Retail अभी तक तो लिस्ट नहीं हुआ है। डीमार्ट कितना है, समवेयर अराउंड 4 लाख करोड़ के आसपास, 4 3 3.5 ऐसे हम लोग को देखने को मिलता है, राइट। बट Reliance Retail 8 लाख करोड़ के आसपास उसका परफॉर्मेंस देखने को यहाँ पे मिल रहा है। सो नंबर 1 वो डायरेक्टली यहाँ पे रिटेल सेगमेंट में आ जाएगी। एंड उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं जो दूसरा परफॉर्मेंस देने वाली जो कंपनी है उसी की, मतलब Reliance JIO की यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ, तो बताया जा रहा है कि उसकी वैल्यू रहेगी समवेयर अराउंड 7.5 लाख करोड़। सो हम लोग बोल सकते हैं 7.5 लाख करोड़। एंड वहाँ पे भी जैसे मैंने कहा, चलो दोनों 8-8 लाख करोड़ ही पकड़ लेना, इनका वैल्यूएशन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सो बहुत ही गजब का परफॉर्मेंस। LIC का IPO का वैल्यूएशन कितना निकल रहा है, 21,000 करोड़ को डिवाइड करोगे 3.5% के हिसाब से तो 6 लाख करोड़ आता है। तो उससे भी बड़ा हम लोग को ये IPO देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। मतलब जितना वो साइज लेकर आ रहे हैं उसके हिसाब से डिपेंड करता है, बट वैल्यूएशन भी उससे भी ज़्यादा है। सो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं दोस्तों इसकी पॉसिबिलिटी यहाँ पे बनने ही वाली थी, क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि यहाँ पे Mukesh Ambani भी मतलब चुप रहने में, में से नहीं रहेंगे, वो भी कोशिश यहाँ पे करेंगे। और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों को पता है कि इस तरीके से जो हम लोग को डील मतलब यहाँ पे जो अलग से जो चीज़ें देखने को यहाँ पे मिल जाती है कि बहुत बड़े कंपनीज में जो अलग-अलग बिजनेसेस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल जाते हैं, वो अलग से सेपरेटली जब लिस्ट हो जाते हैं, राइट, तो वैल्यू क्रिएट हो जाती है, राइट। सो डेफिनेटली हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं इसके चलते Reliance Retail, उसी के साथ साथ Reliance JIO, अगर उनके शेयर्स में ज़बरदस्त आग यहाँ पे लग जाती है, जो कि लगने के पूरे चांसेस बनते हैं, तो हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि वापस Mukesh Ambani की वेल्थ भी बहुत ही रॉकेट की तरह यहाँ पे बढ़ सकती है। सो इसकी पॉसिबिलिटी बहुत ही ज़्यादा हायर लेवल पे थी। अभी फाइनली आप लोग देख सकते हैं, मैंने 10 दिन पहले ही कहा था कि ऐसा कुछ हो सकता है। सो इतना जल्दी अभी आ गया हम लोग के, एंड वो भी देखा गया तो रिपोर्ट के जरिए है, बट अल्टीमेटली ये होने ही वाला है। शायद से चलो इस वक्त ना हो जाए, बट आगे तो ज़रूर यहाँ पे हो ही जाएगा, क्योंकि इसकी सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी यहाँ पे बनने ही वाली थी। क्योंकि अगर वापस नंबर वन पोजीशन पर पहुँचना है तो आपको ये चीज़ करनी पड़ेगी, क्योंकि Reliance ये शेयर खराब नहीं है, बट Reliance के शेयर में इन्वेस्ट करना मतलब आपका पैसा सभी बिजनेस में जाता है। एंड बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको ओ टू सी बिजनेस अच्छा नहीं लगता है, किसी को Reliance का JIO अच्छा लगता है, रिटेल अच्छा लगता है, बट ओ टू सी अच्छा नहीं लगता है, बट आपका पैसा वहाँ पे भी जाएगा, इसलिए वो इन्वेस्ट नहीं करते हैं। तो ज़रूर वैल्यू अनलॉकिंग की अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे ये जो दो सेपरेट एंटिटीज लिस्ट हो जाएगी तो बहुत ही ज़बरदस्त वैल्यू अनलॉकिंग हम लोग को देखने को मिल सकती है। सो आशा करता हूँ दोस्तों आप लोगों को वीडियो ये पसंद आएगा, तो चाहो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर सकते हैं। डीमैट अकाउंट अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में 25 वीडियो की list basic of stock market से रिलेटेड आपको फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दी जाएगी। आपका नाम और कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है ये जस्ट मुझे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना, तो ये सारे वीडियोस आप लोगों को एक हफ्ते भर के अंदर यहाँ पे मिल जाएंगे। दो अकाउंट है, एक है जीरोधा है, जीरोधा में ओपनिंग चार्जेस लगते हैं। अपस्टॉक की बात करते हो बिल्कुल free of cost account opening फिलहाल तो यहाँ पे चल रही है, तो आप चाहो तो किसी के साथ भी अकाउंट ओपन कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।